अगर आपका bank of Baroda में अकाउंट है तो आपके लिए bank of Baroda ने एक नई डिजिटल सर्विस WhatsApp Banking के नाम से लॉन्च कर दिया है। Bank of Baroda WhatsApp banking के थ्रू आप अपने अकाउंट का बैलेंस देख सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट देख सकते हैं। अगर आपका एटीएम कार्ड खो जाता है तो अपने उस एटीएम कार्ड को WhatsApp Banking के थ्रू आसानी से ब्लॉक कर सकते हैं और अगर आपको चेकबुक मंगाना है तो उसकी रिक्वेस्ट भेजकर चेकबुक मंगा सकते हैं। अपने अकाउंट का कस्टमर आईडी जान सकते हैं और आपके अकाउंट में कौन सा ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है वो देख सकते हैं। इसके अलावा bank of Baroda के लोन में कितना इंटरेस्ट है और सर्विस चार्जेस वगैरह क्या है, ये सब आप bank of Baroda WhatsApp banking के ज़रिए आसानी से पता कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं कि किस तरह आप अपने WhatsApp Banking को चालू करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको स्क्रीन पर एक नंबर शो हो रहा होगा eight four double three triple eight triple seven. ये Bank of Baroda का WhatsApp Banking का ऑफिशियल नंबर है। इस नंबर को सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि जो नंबर आपके Bank of Baroda से लिंक है उसी नंबर से व्हाट्सएप अकाउंट होना चाहिए, तभी आप WhatsApp Banking का फ़ायदा उठा सकते हैं। हमने BOB WhatsApp के नाम से ये नंबर सेव कर रखा है, तो इसके चैट को ओपन कर लेंगे। चैट ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ मैसेज वाले सेक्शन में हाई टाइप करके सेंड कर देंगे। मैसेज सेंड करने के बाद bank of Baroda WhatsApp banking की तरफ से आपको एक welcome message आएगा। इसके बाद WhatsApp Banking का टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने के लिए एक लिंक भेजा जाएगा। अगर आप चाहें तो इस लिंक पर क्लिक करके टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ सकते हैं। उसके बाद एग्री पर क्लिक कर देंगे। एग्री पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो thank you for signing up for WhatsApp banking का मैसेज आएगा। साथ ही एक और मैसेज आएगा और इसमें पूछा जाएगा कि क्या आप Bank of Baroda से रिलेटेड इम्पोर्टेंट अपडेट्स पाना चाहते हैं, तो यहाँ यस कर देंगे। जैसे ही यस करेंगे तो number wise bank of Baroda के सर्विसेज आ जाएंगे। जैसे फर्स्ट नंबर में अकाउंट का और सेकंड नंबर में ब्लॉक डेबिट कार्ड का ऑप्शन है। आपको इनमें से जिस भी सर्विस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए वो नंबर यहाँ टाइप करके सेंड करेंगे तो आपको उसकी जानकारी मिल जाएगी। जैसे अगर अपने अकाउंट से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो एक टाइप करके सेंड करेंगे। सेंड करते ही कुछ इस तरह से छः ऑप्शंस आ जाएंगे। फर्स्ट वाला option know your account balance का है। अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करने के लिए सिंपली आपको एक टाइप करके सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे तो आपके अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा। इसके बाद प्रीवियस मेनू में आने के लिए स्टार टाइप करके सेंड करेंगे और मेन मेनू में आने के लिए हैश टाइप करेंगे। चलिए हम स्टार टाइप करके प्रीवियस मेनू में आ जाते हैं। इसी तरह यहाँ दो टाइप करके सेंड करेंगे तो आपके अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट आ जाएगा। थ्री टाइप करके चेकबुक के लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। फोर टाइप करके अपने चेक का स्टेटस जान सकते हैं। फाइव टाइप करके आप अपने बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पता कर सकते हैं और सिक्स टाइप करके अपना कस्टमर आईडी मालूम कर सकते हैं। चलिए हम हैश टाइप करके मेन मेनू में आ जाते हैं।
मेन मेनू में दूसरा वाला ऑप्शन ब्लॉक डेबिट कार्ड का है। अगर कभी आपका एटीएम यानी डेबिट कार्ड खो जाता है तो यहाँ से आप उसको ब्लॉक भी कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको दो टाइप करके सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे तो आपके डेबिट कार्ड का लास्ट फोर डिजिट शो करेगा। इसके बाद अगर आप यहाँ एक टाइप करके सेंड कर देते हैं तो आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। चलिए हम यहाँ हैश टाइप करके मेन मेनू में आ जाते हैं। इसके अलावा जितनी भी सर्विसेज यहाँ WhatsApp Banking में दी गई है, आप उसको इसी तरह आसानी से एकदम सिंपली प्रोसेस फॉलो करके यूज़ कर सकते हैं। Dosto Agar Apko Hamara Ye Video Pasand Aaya हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel Tech with UF को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।